So hello everyone, once again very welcome back to Nudo. So जितने भी लोग यार आ, सबसे पहले आ, चैनल पे हमारे नए हैं, सबसे पहले आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड इस वीडियो में यार हम लोग बात करने वाले हैं, क्योंकि मैं लाइव सेशन में जब आया हुआ रहता हूँ तो आप सभी का सबसे जो ज़्यादा डाउट आता है कि भैया हमें स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन के बारे में एक डिटेल में वीडियो बनाइएगा, क्योंकि हमें समझ में नहीं आता है कि आखिरकार हमें ये ITM, ATM, OTM सबसे पहले होता क्या है एंड आखिरकार ज़्यादा PROFIT किस में होता है, है ना। ITM का मीनिंग क्या होता है, इसके बारे में पूरा एकदम से डिटेल में बात करने वाले हैं कि PROFIT सबसे ज़्यादा किस में होता है। आपको ITM के लिए जाना चाहिए, ATM के लिए जाना चाहिए, OTM के लिए जाना चाहिए। आखिरकार क्यों आपको हमेशा बताया जाता है कि OTM के लिए नहीं जाना चाहिए। OTM का प्राइस बहुत ही लो रहता है, यानी कि बहुत ही सस्ता प्राइस रहता है, एक लॉट आपका दो दो हज़ार में भी आपका आ जाता है, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा होता है ना। आखिरकार प्रीमियम गलता क्यों है, इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करने वाले हैं। एंड स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन, यानी कि मंडे को अगर जो ITM के लिए जाना है, ATM, OTM के लिए जाना है तो कितना पॉइंट लेना है आपको ITM, ट्यूसडे को कितना पॉइंट लेना है, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे को आखिरकार आपको कितना पॉइंट लेना है ना। सो चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले चैनल पे नए हो गाइस, मेक श्योर चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एंड क्योंकि हमारे चैनल पे सिर्फ और सिर्फ options trading से रिलेटेड वीडियोज आता है। अगर जो आप लोग option trading पिछले है ना एक सप्ताह से, दो महीना से, एक महीना दो महीने से अगर जो सीखना स्टार्ट किए हो तो आपके लिए ये चैनल जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं ना। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं ITM। ITM का देखो सबसे पहले फुल फॉर्म एंड यहाँ पे सबसे पहले बेसिक मैंने मीनिंग आपको दिखा, यहाँ पे लिख करके रखा हुआ है एंड पूरा एकदम से चार्ट पे मैं दिखाने वाला हूँ ना, है ना। निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे मैं आप सभी को लेकर के जाने वाला हूँ एंड वहाँ पे पूरा डिटेल में हम लोग एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर जो शॉर्ट मतलब यहाँ पे देख सकते हैं ITM का मैंने फुल फॉर्म लिखा हुआ है इन द मनी, यानी कि ऑलरेडी मार्केट वहाँ तक जा चुका है। आपको ITM में सबसे ज़्यादा PROFIT मिलता है। ITM में यार बहुत ही ज़्यादा, मतलब जितना पॉइंट मार्केट इंडेक्स के चार्ट में जाता है ना, उतना उस, उसके पॉइंट के लगभग ही अगर जो आपने अच्छे खासे डीप ITM लिया हुआ है तो उतना पॉइंट, उतना ज़्यादा पॉइंट का PROFIT आपको देखने को मिल रहा होता है। ATM की बात करें तो ATM का फुल फॉर्म होता है एट द मनी, यानी कि अभी मार्केट जहां पे है, जहां पे मार्केट अभी करेंट रनिंग है, वहीं पे जो अगर जो मार्केट, अगर, अगर जो वहीं का अगर जो आप लोग स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करते हो तो ये आपका कहा जाता है आपका ATM। उसके बाद फिर OTM, OTM का फुल फॉर्म होता है आउट ऑफ द मनी, यानी कि मार्केट वहां तक जाएगा, अभी मार्केट गया नहीं है, आउट ऑफ द मनी जहां, जहां जिस पॉइंट का आप लोग OTM लोगे, जिस पॉइंट का लोगे, जिस स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करोगे, वहां तक अभी आपका प्रेडिक्शन है कि मार्केट वहां तक जा सकता है ना। तो ये तो आपका बेसिक मीनिंग हुआ। बाकी और ये मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा कि आखिरकार कितना कितना पॉइंट आपको लेना चाहिए। अब मैं आपको चार्ट पे जाकर के दिखाता हूँ कि भाई साहब ITM, ATM, OTM का रियल मीनिंग आखिरकार क्या होता है, है ना। रियल मीनिंग आखिरकार ITM, ATM, OTM का क्या होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं निफ्टी फिफ्टी का यहाँ पे खोल लेता हूँ।
सो, यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट यहाँ पे ओपन करके रखा हुआ है एंड इसको मैं पहले पूरा एकदम से बड़ा कर लेता हूँ इसका साइज को एंड उसके साथ साथ मैं यहाँ पे पेन ओपन कर लेता हूँ, है ना। तो ये गाइज यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले निफ्टी फिफ्टी का मैंने चार्ट ओपन करके रख लिया है एंड अब मैं बताता हूँ रियल मीनिंग कि आखिरकार चार्ट पे आपको कैसे समझ में आएगा कि ITM, ATM, OTM क्या होता है, है ना, in the money, out of the money and OTM क्या होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी का चार्ट मैंने ओपन करके रखा हुआ है, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है, है ना, एक दिन का मैंने फाइव मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करके रखा हुआ है। तो सबसे पहले आपको देखना है कि मार्केट कहाँ पे अभी चल रहा है। तो मार्केट अभी देखेंगे तो मार्केट एग्जैक्ट आपका यहाँ पे चल रहा है, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ बाईस यहाँ पे मार्केट आपका चल रहा है पच्चीस हज़ार आठ सौ बाईस पे। अब मान के चलिए कि आप सोच रहे हैं कि यहाँ से आपका प्रेडिक्शन है कि यार यहाँ पे सपोर्ट है, मार्केट अच्छा खासा यहाँ पे टाइम पास कर रहा है। अब मेरे को लगता है कि मार्केट कॉल साइड जाएगा, यानी कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। तो ऊपर जाएगा तो आपको क्या परचेस करना होता है, आपको कॉल यानी कि कॉल का ऑप्शन आपको बाय करना होता है। तो आपका प्रेडिक्शन है कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो यानी कि आप जो है कॉल, कॉल साइड के लिए आप, आप लोग जाने वाले हो, कॉल का ऑप्शन बाय करने वाले हो। तो मार्केट अभी कहाँ पे है, पच्चीस हज़ार आठ सौ बाईस के पास। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया, ATM होता है, यानी कि आपको Strike Price का सिलेक्शन या फिर आप ATM करोगे या फिर ITM करोगे या फिर OTM करोगे। तो ATM का मीनिंग क्या होता है कि मार्केट, मैंने क्या बताया कि मार्केट जहां पे अभी चल रहा है, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ बाईस के आसपास जो है ना, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ का अगर जो कॉल का ऑप्शन आप बाय करोगे तो ये आपका जो Strike Price कहलाएगा, ये आपका ATM कहलाएगा। यानी कि मार्केट अभी जहां पे चल रहा है पच्चीस हज़ार आठ सौ या फिर पच्चीस हज़ार आठ सौ पचास, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ का परचेस कर सकते हो या फिर पच्चीस हज़ार आठ सौ पचास का कॉल आप बाय परचेस कर सकते हो, या फिर पच्चीस हज़ार नौ सौ का, या फिर पच्चीस हज़ार आठ सौ के नीचे पच्चीस हज़ार सात सौ पचास का, है ना। तो मार्केट सबसे पहले यहाँ पे भी जहाँ पे चल रहा है ये आपका ITM कहलाता है, यानी कि सॉरी ITM ने, आ, ATM कहलाता है। मार्केट जहाँ पे अभी चल रहा है ये आपका ATM, यानी कि एट द मनी मार्केट जहाँ पे अभी चल रहा है। तो अगर जो ATM लेते हो, है ना, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ का ही अगर जो यहाँ पे कॉल लेते हो तो ये आपका ATM कहलाएगा। उसके बाद फिर ITM, ITM का मतलब जहां पे मार्केट यानी कि ऑलरेडी जा चुका है, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ के नीचे आप क्या लेने वाले हो, आप लोग कॉल का पोजीशन यहाँ पे बना लेने, बनाने वाले हो, यानी कि मार्केट ऊपर जाने वाला है तो ATM कहलाता है। मार्केट जहां पे चल रहा है वो तो आपका ATM हो गया, है ना। अब ITM क्या होगा कि यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ के नीचे जितने भी Strike Price का सिलेक्शन करोगे ना, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ के नीचे पच्चीस हज़ार सात सौ का लोगे या फिर पच्चीस हज़ार सात सौ पचास का लोगे या फिर पच्चीस हज़ार सात सौ के और भी नीचे यानी कि पच्चीस हज़ार छः सौ के कॉल लोगे, तो ये सब सारा जो है यानी कि ऑलरेडी जहां तक मार्केट जा चुका है उसके अंदर का तक का अगर जो ले रहे हो, उसके अंदर का ले रहे हो, तो ये आपका कहलाता है ITM in the money, ये आपका Strike Price आपका ITM कहलाता है।
ATM हो गया, ITM हो गया। अब होता है एक OTM। OTM का मतलब कि आपको हमेशा इसकी मैं बताता हूँ कि भाई साहब OTM के लिए कोई भी नहीं जाना। मैं लाइव मार्केट में डेली जो है लाइव सेशन में यार भी हम लोग जो है डेली लाइव करते हैं, तो, तो आप सभी लोग अगर जो सबसे पहले चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड डेली मैं लाइव सेशन भी करता हूँ, तो डेली आप सभी लोग लाइव सेशन में भी आप लोग ज्वाइन होइएगा। अब जो यहाँ पे आपने पोजीशन बनाने के लिए सोचा वो कि कॉल में जाना है, तो मैंने ATM बता दिया कि मार्केट 25,800 का लोगे तो ये आपका ATM Strike Price हो गया। ITM का मतलब 25,800 के नीचे, यानी कि 25,750 का ले रहे हो फिर 25,700 का ले रहे हो, कॉल ऑप्शन ले रहे हो, तो ये आपका ITM कहलाएगा। OTM का क्या मतलब है, OTM का क्या मतलब होता है कि मार्केट जहां तक जाने वाला है। अगर जो आप प्रेडिक्शन करो कि भाई साहब 25,800 से यहाँ से मार्केट ना लगभग 25,850 के लगभग जाएगा, फिर 25,900 के जाएगा, या फिर 25,950 के लगभग जाएगा, तो यानी कि 25,000 अगर जो आप लोग 25,850 का कॉल ऑप्शन लेने वाले हो, या फिर 25,900 का कॉल ऑप्शन लेने वाले हो, या फिर 25,950 का कॉल ऑप्शन अगर जो बाय करने वाले हो, तो ये आपका कहलाता है OTM, यानी कि आउट ऑफ द मनी, यानी कि आपका प्रेडिक्शन है कि मार्केट यहाँ तक जाएगा। तो इसका क्या होता है कि OTM का जो प्राइस होता है ना, वो OTM का जो कॉल ऑप्शन लोगे तो बहुत ही सस्ता मिलेगा आपको। जितना आप ITM के लिए जाओगे उतना प्राइस इसका जो एक लॉट बहुत ही ज़्यादा महंगा आएगा, आएगा, है ना। लेकिन यार यहाँ पे डिफरेंस क्या होता है कि अगर जो यहाँ पे आप लोग ITM के लिए जा रहे हो, है ना, यानी कि ATM के लिए जाओगे तो मार्केट अगर जो मान के चलिए ITM, अब यहाँ पे दिखाता हूँ कि आखिरकार प्राइस में डिफरेंस कैसे आता है। तो यहाँ पे अगर जो ITM के लिए आप जा रहे हो, यानी कि कॉल ऑप्शन, यहाँ पे सबसे पहले मैं पुट के लिए बता देता हूँ, है ना, कि पुट के लिए ITM, ATM, OTM क्या हो रहा होगा, है ना। तो मान के चलिए कि अब जो है आपका प्रेडिक्शन नहीं, आपने सोचा हुआ था कि नहीं नहीं मार्केट कॉल साइड में नहीं जाएगा, मार्केट पुट साइड में जाएगा, तो यानी कि आप यहाँ पे पुट का पोजीशन बनाने वाले हो, यानी कि पुट का ऑप्शन आप बाई करने वाले हो। तब इस केस में आपका ITM, ATM, OTM, आपका ITM एंड OTM आपका डिफरेंस यानी कि अपोजिट हो जाएगा, लेकिन ATM तो आपका वही रहेगा। यानी कि अगर जो 25,000 एट द मनी, ATM का मतलब क्या होता है एट द मनी, है ना, यानी कि मार्केट जहां पे है वहीं का आप ऑप्शंस बाई कर रहे हो या फिर सेल बाई साइड जा रहे हो, यानी कि ऑप्शन बाई कर रहे हो, यानी कि कॉल में आप बाई कर रहे हो या फिर पुट में बाई कर रहे हो, तो ये आपका ATM तो आपका सेम रहेगा कि आप 25,800 का पुट ऑप्शन अगर जो बाई कर रहे हो तो ये आपका ATM हो गया। लेकिन अब होगा ITM। ITM का मतलब क्या हुआ कि ऑलरेडी मार्केट वहां तक जा चुका है, यानी कि पुट साइड में जा रहे हो तो आपका प्रेडिक्शन है नीचे जाने के लिए, तो आपका ऑलरेडी मार्केट यहां तक जा चुका है। तो अब इसके ऊपर जो होगा ना, तो ये सब सारा हो जाएगा आपका ITM, यानी कि in the money, in the money and OTM आपको मैंने क्या बताया कि मार्केट जहां तक जाने वाला है, यानी कि मार्केट में आप प्रिडिक्शन करो कि मार्केट नीचे जाएगा तो 25,800 के नीचे कहां तक जाएगा, तो 25,000 आप सोचेगा 25,750, पचास, 25,750 तक जाएगा या फिर 25,700 तक भी जा सकता है। तो यानी कि मार्केट जहां तक जा सकता है, आप ये प्रिडिक्शन करो कि मार्केट यहां तक जा सकता है, तो जिस साइड जाने वाला है वो आपका कहला जाता है OTM. And market already put side में अगर जो जा रहे हो तो ऑलरेडी मार्केट यहाँ तक जा चुका है, अब इसके नीचे जाएगा तो इसके अंदर जितना भी है ये सारा आपका कहला जाता है ITM. इसके पहले क्या था, अगर जो कॉल साइड आप ले रहे थे तो ITM यानी कि अभी यहाँ पे करेंट मार्केट चल रहा है इसके अंदर का कहला जाता था ITM, लेकिन अब जो है पुट साइड में आप प्लान कर रहे हो तो पुट साइड के अंदर यानी कि अभी जहाँ पे मार्केट चल रहा है उसके अंदर जितने भी है यानी कि 25,950 का जो होगा आपका 25,900 का होगा, 25,900 का अगर जो 25,900 का अगर जो पुट ले रहे हो तो ये आपका ITM कहला गया। 25,950 का अगर जो पुट ऑप्शन आप बाय करोगे तो ये आपका कहला जाएगा ITM, है ना। तो ये आपका हो गया बेसिक ITM, ATM, OTM का पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी मैं पूरा एकदम से ऑप्शन चेन पे भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब यार फाइनली बात करते हैं कि आखिरकार भैया डिफरेंस क्या होता है ITM, ATM, OTM में आखिरकार डिफरेंस क्या होता है। तो देखिए अगर जो आप ITM के लिए जाते हो ना, अगर जो मान के चलिए यहाँ पे आप ITM के लिए जाते हो तो मार्केट मान के चलो यहाँ से यहाँ तक अगर जो गया तो आपका कितना गया, लगभग पच्चीस हज़ार आठ सौ बेरा, आठ सौ बाईस गया है ना। यहाँ से गया यहाँ तक मार्केट अगर जो देखोगे तो 25,900 है ना, तो 25,822 से 25,900 तक गया, तो यहाँ पे कितना पॉइंट, पॉइंट हो गया, लगभग आपका मान के लिए 25,820 से मार्केट 900 तक गया, तो यहाँ पे 80 पॉइंट मार्केट गया है ना। तो यहाँ से ऊपर कॉल साइड की तरफ आपका प्रेडिक्शन था, लेकिन आपने ITM यानी कि ITM आपने कॉल ऑप्शन बाय करा हुआ था, तो यहाँ पे अगर जो मार्केट 80 पॉइंट मूव किया है ना, तो इसका जो ऑप्शन यानी कि चेन यानी कि अस्ट-, इसका प्रीमियम का अगर जो चार्ट पे देखोगे तो हो सकता है कि ITM का जो है, अ, 80 पॉइंट अगर जो इंडेक्स में गया है तो आपका देखने को हो सकता है, मिल सकता है कि 50 पॉइंट आपका ऊपर मूव किया है ITM का Strike Price, यानी कि 25,800 का अगर जो कॉल आप लोग बाय करोगे तो इंडेक्स में यहाँ पे 80 पॉइंट मार्केट आपकी साइड गया है, कॉल साइड गया हुआ है, तो प्रीमियम के चार्ट पे अगर जो देखोगे तो आपका 50 पॉइंट ही मार्केट मूव करेगा। लेकिन अगर जो मान के चलिए वहीं पे आप ITM के लिए जाते हैं, यानी कि 25,800 के जगह पे 25,750 या फिर 25,700 का अगर जो आप कॉल बाय कर, कर लिए होते तो यहाँ पे 80 पॉइंट अगर जो मार्केट ऊपर किया है ना, तो यहाँ पे आपको 50 पॉइंट की जगह पे हो सकता है 70 पॉइंट भी आपको यहाँ पे मिल रहा होता इंडेक्स के, अ, सॉरी यहाँ पे प्रीमियम के चार्ट पे, है ना। तो यहीं पे, यहाँ पे मैंने क्या होता है, यहाँ पे देखिए ITM में अगर जो आपने लिया तो आपको 50 पॉइंट का ही PROFIT दिखेगा, लेकिन वहीं पे ITM के लिए आप जाते, सॉरी ये हो गया ATM के लिए मैं बता रहा था, है ना, ये बता रहा था मैं ATM के लिए, है ना। तो अगर जो 25,800 का ही कॉल ऑप्शन बाय करते तो आपको 50 पॉइंट का ही PROFIT मिलता, लेकिन अगर जो आप ITM के लिए जाते, यानी कि ये हो गया आपका ITM यानी कि in the money, है ना, अगर जो कॉल ऑप्शन आप 25,700 का बाय करते तो आपका 70 पॉइंट का PROFIT मिलता। वहीं पे अगर जो आप OTM के लिए जाते कि नहीं भैया मैं तो है ना 25,900 का कॉल ऑप्शन बाय करता, क्योंकि 25,900 का कॉल ऑप्शन यहाँ मेरे को सस्ता मिलता, तो अगर जो 25,900 का कॉल ऑप्शन आप बात करते, है ना, अगर जो आप ऑप्शन बाय किए हुए रहते तो आपका 50 से भी आपको कम पॉइंट यानी कि आपको 30 पॉइंट का ही आपको PROFIT आपको देखने को मिल सकता था। तो यही यार आपका डिफरेंस होता है कि यानी कि आप अगर जो OTM के लिए जाओगे ना तो आपको इंडेक्स का चार्ट 70-80 पॉइंट मार्केट मूव करेगा ना, तो आपका जो रियल में आपका जो PROFIT होगा वो 30 पॉइंट का ही PROFIT होगा। अगर जो आप ATM के लिए जाओगे तो 50 पॉइंट का PROFIT होगा, यानी कि 30 पॉइंट से ज़्यादा आपका PROFIT होगा, यानी कि ती-, ये तो कंफर्म है कि 30 पॉइंट से ज़्यादा आपका होना ही होना है। अब हो सकता है आपको थोड़ा बहुत कम हो, लेकिन आपको इससे ज़्यादा का पॉइंट का PROFIT होगा। वहीं पे अगर जो आप ITM के लिए परचेस करते है ना, ITM यानी कि in the money strike price आप सिलेक्शन करते, तो आपका मार्केट अगर जो 80 पॉइंट मूव किया है ना, तो ये आपका 65-70 पॉइंट आपका यानी कि प्रीमियम ऑप्शन जो आप प्रीमियम बाय करते हैं, Strike Price 25,700 का जो प्रीमियम है वो डायरेक्टली आपका उसके यानी कि ऑप्शन के, अ, यानी कि, अ, प्रीमियम के चार्ट पे आपको लगभग 70-80 पॉइंट का भी PROFIT आपको देखने को मिलता। तो ये आपका डिफरेंस होता है। एंड इसीलिए आपको कहा जाता है कि हमेशा आपको ITM के लिए ही जाना चाहिए, क्योंकि आपका कई बार आप लोग देखते होंगे ना कि भाई साहब यहाँ पे मार्केट टाइम पास कर रहा है, मार्केट टाइम पास कर रहा है। अगर जो मार्केट फाइनली आपका 10 पॉइंट ऊपर भी जाता है एंड अगर जो आप OTM के लिए जाते हो तो आपका इंडेक्स का जो चार्ट, चार्ट है, आपका जो प्रीमियम का चार्ट है, वहाँ पे आपको PROFIT दिखने को ही नहीं मिलता है, है ना। फिर बोलते हो भैया मैंने तो जहाँ पे मैंने एंट्री किया था मेरे साइड मार्केट गया भी है लेकिन मेरा PROFIT नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि आपने OTM के लिए लिया हुआ था, है ना। वहीं पे अगर जो आप ITM के लिए लेते तो मार्केट जितना पॉइंट मार्केट मूव करेगा उसी के लगभग आपका प्रीमियम का भी प्राइस आपका बढ़ रहा होगा। लेकिन OTM के लिए लोगे, आउट ऑफ द मनी लोगे, तो उसका प्रीमियम का प्राइस तो आपका कम होगा। एक लॉट हो सकता है कि यानी कि आप अगर जो ITM के लिए लोगे तो एक लॉट हो सकता है निफ्टी 50 में आपको 5000 पे मिलेगा, तो वहीं पे OTM के लिए लोगे तो वहाँ पे 1500 2000 में ही आपको OTM मिल जाएगा। खास करके एक्सपायरी के दिन तो और भी यानी कि कम प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो इसीलिए आपको बताया जाता है कि OTM के लिए आपको कभी भी नहीं जाना चाहिए, हमेशा आपको ITM के लिए जाना चाहिए। आपको बहुत बड़ा बड़ा यानी कि PROFIT आपको देखने को मिलेगा, यानी कि इंडेक्स का चार्ट में जितना पॉइंट का मूव आएगा ना उतना पॉइंट का मूव आपको प्रीमियम के भी चार्ट में आपको देखने को मिल रहा होगा, है ना। उसी तरीके से यार यहाँ पे OTM के लिए मैं बता देता हूँ, है ना, कि मान के चलिए यहाँ पे आप OTM के लिए जाते कि नहीं नहीं मार्केट तो यहाँ पे है ना, मेरे को लग रहा है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाता है ना। तो अगर जो आप 25,800 का ही अगर जो आप प्रीमियम बाय कर रहे हो, यानी कि OTM के लिए आप Strike Price आप सिलेक्शन कर रहे हो, तो पच्चीस हज़ार आठ सौ, पच्चीस हज़ार आठ सौ का अगर जो बाय कर रहे हो तो ये आपका हो गया ATM, है ना, ये हो गया एट द मनी। तो मान के चलिए 25,800 यहाँ से मार्केट, 25,800 से मार्केट आ गया 25,700 के तक, है ना। यानी कि यहाँ पे आपने जस्ट एंट्री लिया पुट साइड के लिए एंड यहाँ तक मार्केट फाइनली यहाँ तक आ गया, यानी कि 25,700 के लगभग। तो यहाँ पे 100 पॉइंट का मूव देखने को मिला। यहाँ पे कितना मूव देखने को मिला, इंडेक्स के चार्ट पे 100 पॉइंट का मूव देखने को मिला। तो आपने अगर जो 25,800 यानी कि ATM का अगर जो Strike Price का सिलेक्शन आपने करा हुआ है तो आपका 100 पॉइंट में हो सकता है कि आपका, आपका प्रीमियम के चार्ट में ATM अगर जो लिया हुआ तो 100 में से आपका हो सकता है 70 पॉइंट का PROFIT आपको देखने को मिलेगा ATM के लिए। अगर जो आप मान के चलिए कि ITM लेते हैं, ITM आपका क्या होता, यानी कि इसके ऊपर, इसके ऊपर जितना भी है, यानी कि 25,850 का या फिर 25,900 का अगर जो आप Strike Price Selection करोगे तो ये आपका हो जाएगा ITM। तो ITM अगर जो लेते तो आपका अगर जो 100 पॉइंट मार्केट मूव करा हुआ है ना, तो वहीं पे 70 की जगह पे आपको 80 पॉइंट का भी आपको इन, प्रीमियम के चार्ट पे आपको 80 पॉइंट का PROFIT आपको देखने को मिलता। लेकिन वहीं पे अगर जो 25,700 का Strike Price का आप सिलेक्शन करते तो ये हो गया आपका OTM, यानी कि मार्केट जहां तक आप प्रिडिक्शन किए थे जहां तक मार्केट जाएगा वहां तक अभी मार्केट जाएगा ही, वहां तक अभी गया नहीं है, तो वहां तक मार्केट अभी जाएगा, तो यहां से यहां तक चल, चला जाएगा। इसके बाद फिर अगर जो मार्केट जाएगा ना तब इसका OTM वाला फाइनली फिर से फाइनली ITM हो जाता है, उसके बाद फिर आपका प्राइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन OTM के लिए अगर जो लेते तो जहाँ पे आपका ITM के लिए मैंने बताया आपको ITM के लिए, ITM के लिए आपको 80 पॉइंट, अ, जो है आपका प्र-, प्रीमियम आपका बढ़-, बढ़ेगा। तो वहीं पे OTM के लिए अगर जो लेते तो ये जो 70 पॉइंट है इससे भी कम, यानी कि हो सकता है कि 50 पॉइंट से 60 पॉइंट आपका ही बढ़ेगा, है ना। तो इस तरीके से देख सकते हो कि इंडेक्स का चार्ट तो आपका चाहे आप ITM का सिलेक्शन करो, चाहे आप OTM में जाओ, चाहे आप ATM में जाओ, आपका इंडेक्स का चार्ट अगर जो 100 पॉइंट मूव कर रहा है, लेकिन यहाँ पे Strike Price का सिलेक्शन के बेसिस पे आपको जो पॉइंट में जो PROFIT मिलेगा वो आपको देख सकते हो। अगर जो आप ATM के लिए जा रहे हो तो आपको 70 पॉइंट का मिलेगा, अगर जो आप OTM के लिए जा रहे हो तो देख सकते हो यहाँ पे 50 पॉइंट का ही मिलेगा। वहीं पे आप ITM के लिए जाते हो तो भाई साहब 80 पॉइंट का आपको PROFIT मिलता। तो ये यार आपका डिफरेंस होता है, है ना, आपका ITM, ATM, OTM में। अब मैं आपको बताता हूँ आइडियल वे, यानी कि आइडियल तरीका आपको ITM, ATM, OTM में आपको कितना लेना चाहिए। मैं जो है निफ्टी 50 के लिए मैंने पूरा एकदम से डिटेल में आपके लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि आखिरकार आइडियल आपको कितना लेना चाहिए ITM, ATM, OTM, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी 50 के लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। बाकी यार बैंक निफ्टी के लिए आप लोग कमेंट कर सकते हो कि भैया बैंक निफ्टी के लिए भी बता दीजिएगा, तो मैं डिटेल में एक वीडियो बना दूंगा बैंक निफ्टी के बारे में भी, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी में भाई साहब अगर जो मैं बात करूँ फ्राइडे के दिन, क्योंकि फ्राइडे के दि-, के दिन जो होता है निफ्टी 50 का यानी कि आपका न्यू प्रीमियम आता है, यानी कि अगले सप्ताह के लिए आपका फाइनल एक्सपायरी रहता है, तो आपका नया नया प्रीमियम रहता है, तो उतना ज़्यादा गलता नहीं है, प्रीमियम आपका गलता नहीं है ना। तो फ्राइडे के दिन सिर्फ और सिर्फ आपको ATM के लिए आप जा सकते हो, है ना, ATM के लिए आपको जाना है। फ्राइडे के दिन भी मैं वही बोल-, बोलूँगा कि आप अगर जो OTM के लिए भी जाना है ना, तो OTM के लिए भी भाई साहब आप जा सकते हो, मतलब OTM फ्राइडे के दिन आप OTM के लिए जा सकते हो, 50 पॉइंट का आप OTM के लिए आप जा सकते हो, है ना। 50 पॉइंट से आपको ज़्यादा OTM के लिए नहीं जाना है। अगर जो मैं बात करूं कि मंडे के लिए, मंडे के लिए भाई साहब आपको हमेशा ITM में ही जाना है, यानी कि फ्राइडे को ही सिर्फ और सिर्फ आपके पास एक ऑप्शन रहना चाहिए आप OTM के लिए जा सकते हो। अदरवाइज आपको इसके अलावा चाहे मंडे हो, चाहे ट्यूसडे हो, चाहे वेडनेसडे, थर्सडे, आपको कभी भी OTM के लिए फिर नहीं जाना है, हमेशा आपको ITM के लिए जाना है। मंडे को ITM के लिए जाना है, 50 पॉइंट के लिए आप लोग ITM के लिए जा सकते हो। ट्यूसडे की बात करूं तो आपको ITM में ही जाना है, 100 पॉइंट ITM के लिए जा सकते हो। वेडनेसडे को ITM के लिए आपको जाना है, 100 से 150 पॉइंट आपको ITM के लिए जाना है। थर्सडे को जो कि आपका एक्सपायरी होता है निफ्टी 50 का, उस दिन तो भाई साहब आपको 200 पॉइंट आपको ITM के लिए जाना है, क्योंकि अगर जो आप लोग ITM के लिए नहीं जाओगे तो जैसा कि मैंने बताया कि मार्केट में, मार्केट में आपने अगर जो यहीं पे एंट्री किया है, मार्केट अगर जो यहीं पे टाइम पास करेगा, यहाँ से यहाँ तक भी जाएगा ना, तो पर भी आपका प्रीमियम भाई साहब गल जाएगा।
अगर जो मार्केट आपके साइड 10 पॉइंट आपके मूव भी किया ना, तो आपका जो प्रीमियम का जो प्राइस रहेगा, अगर जो आपने 150 रुपीज़ पर बाय किया हुआ है तो इसका प्रीमियम गल करके 140 रुपीज़ हो जाएगा, है ना। यानी कि आपका 10 रुपये का आपका इवन लॉस हो जाएगा, क्योंकि आपका बहुत ही ज़्यादा गलता है, यानी कि एक्सपायरी के दिन प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा गलता है। तो इसीलिए आपको 200 पॉइंट आपको ITM के लिए जाना है एक्सपायरी के दिन, है ना। तो इस तरीके से आपको ITM, ATM, OTM के बारे में मैंने बता दिया। एंड इसीलिए आपको देख सकते हो कि फाइनली आपको मैंने इसीलिए बताया कि PROFIT में कितना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है ना, कि इंडेक्स आपका 100 पॉइंट भी अगर जो मूव कर रहा है तो ITM के लिए आप अगर जो जाओगे तो भाई साहब 80 पॉइंट का आपको PROFIT देखने को मिलेगा। अगर जो है पे OTM के लिए जाओगे तो वहाँ पे आपको 50 पॉइंट का ही आपको PROFIT मिलेगा, यानी कि इंडेक्स 100 पॉइंट आपके साइड मार्केट गया है लेकिन 50 पॉइंट का ही आपको टारगेट मिलेगा। ATM के लिए जाओगे तो आपको ATM के लिए हो सकता है 60 पॉइंट 70 पॉइंट का PROFIT आपको देखने को मिलेगा, है ना। लेकिन वहीं पर ITM के लिए जाओगे, जो कि हमेशा आपको मैं बताता हूँ कि आपको हमेशा ITM का ही Strike Price Selection करना है। लेकिन ITM में क्या होता है कि आपका मतलब पैसा थोड़ा ज़्यादा लगता है, यानी कि महंगा होता है। ITM का Strike Price देखो मैं दिखाता हूँ, है ना। अब मैं पूरा एकदम से निफ्टी 50 के चार्ट पे मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ ना कि निफ्टी 50 का चार्ट पे आखिरकार ITM, ATM, OTM आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, है ना। यानी कि ऑप्शन चेन का फाइनली, ऑप्शन चेन को फाइनली यहाँ पे ओपन करके दिखाता हूँ, है ना। तो यहाँ पे ग्रो पे मैंने ओपन करा हुआ है, ये यहाँ पे देख सकते हैं ना, ऑप्शन चेन फाइनली आपको निफ्टी 50 के चार्ट पे आप सभी को दिख रहा होगा। ओके, सो ये फाइनली मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ये देख सकते हैं ना मार्केट अभी कहाँ पे चल रहा था, तो ये देख सकते हैं एग्जैक्ट अभी अगर जो मार्केट चल रहा है 25,810 के आसपास चल रहा है। तो ये देखिए आप अगर जो सोच रहे हो कॉल साइड की तरफ लेना है आपको, यानी कि कॉल साइड तरफ मार्केट जाएगा, मार्केट यानी कि ऊपर जा रहा होगा, है ना, यानी कि मार्केट यहाँ पे है 25,800 यहाँ पे है, आपको लग रहा है कि मार्केट नहीं यहाँ से ऊपर जाएगा, तो 25,800 अगर जो कॉल साइड में के लिए अगर, अगर जो आप जा रहे हो तो यानी कि ITM यहाँ पे कौन सा होगा, कॉल साइड की तरफ जा रहे हो, यानी कि आपको लग रहा है कि 25,850 जाएगा, 25,900 जाएगा, तो आपका इसमें ITM ATM तो सबसे पहले आपका 25,800 का ही हो जाएगा, है ना। ATM आपका 25,800 का ही होगा। तो अगर जो आप लोग कॉल साइड के लिए जा रहे हो तो 25,800 आपका ATM हो गया, 25,900 ये आपका OTM हो गया, आउट ऑफ द मनी हो गया। एंड ये सारा जितना भी Strike Price आपको दिख रहा है कॉल साइड के लिए, कॉल साइड के लिए आपका कौन सा है, कॉल साइड के लिए आपका इस साइड है, एंड पुट साइड के लिए पुट प्राइस फाइनली ये है, कॉल प्राइस आपका ये है। तो ये हो गया आपका ITM, है ना। तो यहाँ पे देख सकते हो ITM का मैंने बताया कि Strike Price इसका जो है आपका प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा महंगा होता है। तो देख सकते हो 25,800 यानी कि ATM लोगे तो देख सकते हो एक सौ चौवालीस रुपया ही इसका, इसका प्राइस चल रहा है 25,800 का। लेकिन वहीं पे अगर जो पच्चीस हज़ार सात सौ पचास, पचास का अगर जो लोगे तो देख सकते हो एक सौ चौहत्तर रुपया का प्राइस चल रहा है, यानी कि एक लॉट का प्राइस, एक, एक का प्राइस यहाँ पे एक सौ चौहत्तर चल रहा है, एक सौ चौहत्तर इंटू ट्वेंटी फाइव कर दो, क्योंकि एक लॉट जो है 25 क्वांटिटी अभी निफ्टी 50 में आता है ना, पहले पचा-, 50 क्वांटिटी आता था एक लॉट में। एंड वहीं पे देखोगे कि अगर जो फाइनली कॉल साइड में और भी आपको कॉल साइड के लिए जाना है है ना। तो और भी आपको अगर जो ना जाना है कॉल साइड में तो देख सकते हैं पच्चीस हज़ार छः सौ पचास का प्रीमियम और भी दो सौ पचास आपका हो गया है ना। तो जैसे जैसे ITM के लिए जाओगे वैसे वैसे आपका कॉल साइड की तरफ प्राइस आपका महंगा होता जाएगा। वहीं पे मैंने बताया कि अब आपको OTM के लिए लेना है तो देख सकते हैं यहाँ पे OTM पच्चीस हज़ार नौ सौ का जो प्राइस है आप देख सकते हो नाइन्टी फोर रुपीज़ ही प्राइस है। और भी OTM के लिए जाओगे देख सकते हो सेवेंटी फोर रुपीज़ का प्राइस है ना। और भी OTM के लिए जाओगे फिफ्टी एट रुपीज़ ही प्राइस है। तो इस तरीके से यार आपको यहाँ पे ऑप्शन चेन पे भी मैंने बता दिया है ना। तो ये हो गया आपका कॉल साइड के लिए। अगर जो आपको लग रहा है कि नहीं नहीं मार्केट तो पुट साइड में जाने वाला है, तो पुट साइड यानी कि अभी मार्केट पच्चीस हज़ार आठ सौ आठ सौ के लगभग अभी मार्केट चल रहा है। अभी मार्केट कहाँ पे चल रहा है, पच्चीस हज़ार आठ सौ पे मार्केट चल रहा है। तो आपको लग रहा है कि मार्केट पुट साइड जाएगा, यानी कि मार्केट पच्चीस हज़ार आठ सौ पचास से हो सकता है पच्चीस हज़ार सात सौ पचास के लगभग जाएगा, या फिर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं पच्चीस हज़ार आठ सौ से मार्केट डायरेक्टली पच्चीस हज़ार सात सौ तक चला जाएगा। तो ये आपका क्या हुआ, ये आपका हो गया OTM, है ना। ये आपका अब हो जाएगा OTM एंड ये हो जाएगा आपका ATM, यानी कि पच्चीस हज़ार आठ सौ का ही अगर जो लोगे तो ये आपका ATM हो जाएगा। एंड जहां तक मार्केट ऑलरेडी जा चुका है, यानी कि ये आपका हो गया ITM, है ना, ये हो गया आपका ITM. तो यानी कि अब पुट साइड के लिए जाना है तो आपको पुट साइड की तरफ Strike Price Selection करना है। तो ATM का देखोगे नाइन्टी सेवन रुपीज प्राइस है, लेकिन वहीं पे ITM देखोगे तो ITM के लिए जितना आप डीप ITM जाओगे उतना प्राइस इसका बढ़-, बढ़ता जाएगा, है ना। तो देख सकते हैं अगर जो पच्चीस हज़ार आठ सौ पचास का ITM लोगे तो आपको वन ट्वेंटी रुपीज में पड़ेगा। अगर जो पच्चीस हज़ार नौ सौ का ITM लोगे तो वन फोर्टी सिक्स रुपीज पड़ेगा। अगर जो पच्चीस हज़ार नौ सौ पचास का ITM लोगे तो देख सकते हो वन सेवेंटी सेवन रुपीज, यानी कि जितना आप ITM के लिए जाते जाओगे उतना प्राइस इसका बढ़ते जा रहा है। वहीं पे OTM के लिए जितना जाते जाओगे उतना ही प्राइस आप इसका कम होते जाएगा। लेकिन वही मैंने बताया कि ये सब सारा जो प्राइस है आपको सस्ता तो मिलेगा, लेकिन भाई साहब ये सब सारे प्राइस का जो है आपका थीटा डीके, यानी कि आपका जो मार्केट में डीके हो रहा था, मार्केट अगर जो फाइनली टाइम पास इस तरीके से मार्केट जो टाइम पास कर देता है ना, यहाँ पे अगर जो मार्केट टाइम पास कर दिया तो आपका हो सकता है कि आपने वन फोर्टी रुपीज़ पे लिया हुआ है, आपका इस वन फोर्टी रुपीज़ मार्केट यहीं पे है, कहीं नहीं गया हुआ है, फिर भी आपका प्रीमियम का जो वैल्यू है, क्योंकि टाइम का इसमें वैल्यू होता है, वन फोर्टी रुपीज़ वाला प्रीमियम जो है आपका वन थर्टी हो जाएगा, वन थर्टी फाइव के लगभग आपका हो जाएगा। तो आपका मार्केट कहीं भी नहीं गया हुआ है, जहां पे आपने एंट्री किया वहीं पे आप, आपका अभी मार्केट है, लेकिन फिर भी आपका इसका प्रीमियम का वैल्यू आपका कम हो गया है क्योंकि आपने OTM का लिया हुआ है ना। तो इसीलिए आपको हमेशा बताया जाता है कि OTM के लिए आपको कभी भी नहीं जाना है, आपको हमेशा ITM के लिए जाना चाहिए, खास करके भाई साहब एक्सपायरी के दिन। एक्सपायरी के दिन तो मतलब है ना आधा घंटा अगर जो मार्केट अगर जो टाइम पास कर गया ना तो OTM वाले का तो भाई साहब सेवेंटी एट रुपीज़ से आपका डायरेक्टली है ना आधा घंटा अगर जो मार्केट टाइम पास कर लिया, इसका हो सकता है सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसका प्राइस हो जाएगा, है ना। यानी कि मार्केट जहां पे आपने एंट्री किया था वहीं पे है, फिर भी आपका डायरेक्टली दस रुपये का आपका नुकसान हो जाएगा, है ना। तो इस तरीके से यार आप लोग को I hope ITM, ATM, OTM के बारे में अच्छे से डी-, अ, डिटेल में आपको समझ में आ गया होगा। भाई साहब ये हमारा यूट्यूब चैनल है Sonu Singh Speaker के नेम से। यहाँ पे अगर जो देखोगे भाई साहब देख सकते हो यार कितना पसीना एकदम से चल रहा है ना।
क्योंकि यार ब्लैक बोर्ड का एकदम से गर्मी, ऊपर से यार पूरा एकदम से दस है ना, यहाँ पे ट्यूबलाइट लगा हुआ है, नीचे में पांच ट्यूबलाइट लगा हुआ है, तो भाई साहब गर्मी बहुत ज़्यादा होता है। एंड वीडियो और क्वालिटी आपको अच्छा मिले, वॉइस क्वालिटी आपको अच्छा मिले, इसके लिए फाइनली फैन को बंद करके वीडियो बनाना पड़ता है ना। तो इसीलिए हमारे इस हार्डवेयर के लिए यार एक लाइक तो बनता है। एंड बाकी चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड ये हमारा है फाइनली Sonu Singh Speaker. यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे यार वीडियो पर आप लोग जाओगे तो वीडियो पे बहुत सारे वीडियोज पड़ा हुआ है। बाकी मेरा डेली जो है शॉर्ट्स वीडियो भी मैं डेली अपलोड करते रहता हूँ, है ना। यहाँ पे अगर जो वीडियो पे फाइनली यार थोड़ा सा लेट से अपडेट होता है तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोज मैंने भाई साहब options trading से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोज बनाया हुआ है। ये सारे वीडियोज आप लोग देख सकते हो। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो भाई साहब मैंने जो पहला दूसरा जो वीडियो आप लोग देख रहे हो ना अभी चैनल पर का, ये जो वीडियो देख रहे हो भाई साहब options trading मार्केट खुलने से पहले ये पांच काम कर लो, लॉस होना बंद हो जाएगा। यानी कि मार्केट खुलने से पहले वो कौन सा पांच काम है जो कि आपको करके रखना चाहिए, जिससे कि, कि जिसके के बेसिस पे आप 90% प्रॉफिटेबल ट्रेडर में आप बन पाओगे। तो ये वीडियो को जरूर देखिएगा। अब लॉसेस होंगे बंद, यानी कि लॉस होना आपको बहुत हद तक बंद हो जाएगा। यानी कि मार्केट ओपन होने से पहले क्या आपको देख करके आना चाहिए जिसके बेसिस पे फाइनली आप ओवरऑल PROFIT में रहोगे, है ना। तो ये सारे वीडियो, बाकी भाई साहब और भी बहुत सारे वीडियोज बनाए हुए ऑप्शन से ऑप्शन चेन का एनालिसिस पे एनालिसिस पे मैंने बहुत सारे वीडियोज बनाए हुए हैं। तो ये सारे वीडियोज को आप लोग देख सकते हो। मेरे चैनल पे बहुत सारे videos only and only options trading से रिलेटेड ही आते रहता है। सो मेक श्योर चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ। आप लोग टॉपिक कमेंट में कर सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो हमारा कौन से टॉपिक पे आना चाहिए, है ना। तो बाकी बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, wish you all best, love you all, thank you so much.